दोस्तों, स्वागत करता हूँ मैं आपका मेरे YouTube channel NEEV coaching institute पर। तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा बॉल बेयरिंग, ठीक है। इसी में मैं आपको एक और बेयरिंग समझाऊंगा जो कि होगा आपका रोलर बेयरिंग और जो होगा आपका नीडल बेयरिंग, राइट। तो इसी में मैं आपको ये बताता हूँ। फर्स्टली आपको बता देता हूँ मैं आपको बॉल बेयरिंग। तो क्या होता है बॉल बेयरिंग, ठीक है। आज हम इस वीडियो में जानना जानना जाएंगे कि क्या होगा आपका बॉल बेयरिंग, राइट। तो इससे पहले कि आप यदि वीडियो पर मेरे चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, ठीक है। तो चलिए आज हम समझते हैं बॉल बेयरिंग क्या होता है, ठीक है। बॉल बेयरिंग में क्या होगा, इसमें चार पार्ट आप देखेंगे। देखिए फर्स्ट आपका दिखाई दे रहा है इसमें आपका ये होगा, इसको कहा जाएगा, ठीक है। एक ये हो गया और इसमें बॉल्स दिख रही हैं और एक अंदर भी रिंग होती है, ठीक है। तो इसमें होती हैं चार चीज़ें। फर्स्ट आपका क्या होगा, ये हो जाता है आपका आउटर रिंग, ठीक, इसे कहा जाएगा आपका आउटर रिंग, ये हो जाती है आपकी आउटर रिंग। और क्या होगा, इसमें होगा एक इनर रिंग, ये जो आपको शो कर रही है इसे बोलेंगे इनर रिंग, है ना, इसे बोलेंगे हम इनर रिंग। और इसमें होती हैं क्या, ये जो वॉल्स लगी हुई होती हैं, ठीक है, इसमें जो बॉल्स लगी हुई होती हैं ये दरअसल इनका वर्क क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ, लेकिन इसके बारे में पहले इसके पार्ट्स के बारे में जान लेते हैं कि इसमें क्या-क्या होता है, फिर हम इसके वर्क के बारे में जानेंगे, ठीक है, और ये किस में यूज़ की जाती है इसके बारे में जानेंगे, ठीक है। तो देखिए फर्स्ट आपका इसमें आपने क्या-क्या जाना अभी तक, अभी तक आपने जाना कि इसमें होता है एक आउटर रिंग, एक होती है इनर रिंग, ओके, और इसमें होता है एक ये जो स्टील की बॉल्स रहती हैं, ये बॉल्स रहती हैं, ठीक है, और इसमें ही होता है ये जो बॉल्स रखी हुई हैं इसे बोला जाता है cage, C A G E cage, okay. तो ये एक इसे आप खांचा मान सकते हैं कि इसी खांचे में जो है बॉल्स रखी हुई होती हैं, है ना। अब इन दोनों डायग्राम में आपको जो है कुछ डिफरेंस दिख रहा होगा, इसमें दो बॉल हैं, है ना, दो खांचे मान सकते हैं, तो इससे बोला जाएगा डबल बॉल बेयरिंग, है ना, और ये जो होती है सिंगल बॉल बेयरिंग, ठीक, ये इस तरह से होता है। तो इसमें क्या क्या होगा, आउटर रिंग होगा, आउटर रिंग के साथ इनर रिंग होगा, ठीक है, और इसमें केज होगा और इसमें बॉल्स होगी। अच्छा, ये बॉल जो वही बनी हुई होती हैं आपका स्टील की बनी हुई होती हैं, ठीक है, जिनमें कार्बन की मात्रा जो है 0.4 से 0.5 के बीच में हो, या फिर किसी एलॉय, इसमें या तो निकल या क्रोमियम, इस तरह के एलॉय से ये बनी हुई होती हैं, ठीक है, ओके। तो अब जान लेते हैं हम इसमें कि ये जो है इसका यूज़ क्या होता है। देखिए मान लीजिए कोई आपके पास वर्क पीस है, ओके, कोई आपके पास वर्क पीस है, अब इसको एक तो आपको होगा ये कि एक सपोर्ट प्रदान करना है, तो ये इसका एक काम ये भी होता है कि ये जो है इसको सपोर्ट प्रदान करती है, ठीक है। ये जो वर्क पीस को इसको सपोर्ट भी प्रदान करती है, जिससे होगा ये कि एक तो सपोर्ट मिल जाएगा, दूसरा ये होगा कि इसमें जो है फ्रिक्शन, फ्रिक्शन को कम भी किया जाता है, ठीक है। फ्रिक्शन कम होगा, फ्रिक्शन कम होगा, जिससे कि फ्रीली ये रोटेट कर सकती है, ठीक है। रोटेट होने में, रोटेटिंग पार्ट को मूविंग होने में इसको आसानी रहेगी, ठीक है, इसलिए ये लगाई जाती है बॉल बेयरिंग, ठीक है। लेकिन ये क्या होता है कि इसमें लोड कैरिंग करने की क्षमता कम होती है बजाय इसके, ये जो रोलर बेयरिंग होता है ना, बजाय इसके, ठीक है। तो बॉल बेयरिंग में जो होती है, अच्छा ये जो है जो मूवेबल जो पार्ट होता है इसको सपोर्ट प्रदान करने के लिए होती है इसका यूज़, ठीक है, जिसका बॉल बेयरिंग का। और एक होता है फ्रिक्शन को कम करने के लिए, ठीक है, ताकि जो मूविंग पार्ट्स है आराम से मूव कर सके, ओके। चलिए ठीक, ये हो जाता है आपका बॉल बेयरिंग, ओके। नेक्स्ट जो होगा आपका रोलर बेयरिंग। अब देखिए रोलर बेयरिंग में क्या होता है, रोलर बेयरिंग में आपको बस ध्यान ये रखना है कि इसमें भी होती ये है कि आपको एक दिख रही होगी इसमें आउटर रिंग, ठीक है, और एक ये इनर रिंग दिख रही है आपको, ये देखिए, ठीक है, ये इनर रिंग, इसमें इस वाले डायग्राम में देखेंगे तो ये इनर रिंग हो गई, ये आउटर रिंग हो गई। इसमें भी एक केज होती है ये, जिसमें खांचा मान सकते हैं, जिसमें कि रोलर बेयरिंग ये होता है, ये स्टील की बनी हुई होती हैं, इसमें ये लगे हुए होते हैं, ठीक है। इनका वर्क यही होता है जो मैंने अभी आपको जैसे इससे पहले भी बताया हुआ है कि जैसे कोई मूवेबल पार्ट है, ठीक है, मूवेबल पार्ट को एक तो सपोर्ट प्रदान करते हैं, दूसरा ये जो है फ्रिक्शन को कम, मूविंग पार्ट को फ्रिक्शन कम करने में ये यूज़ होता है। अच्छा, ये अभी जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसमें रोलर बेयरिंग में जो होता है कि लोड कैरिंग करने की क्षमता अधिक होती है, ठीक है, जहाँ पर high load high load carry करने का रहता है तो वहाँ पर रोलर बेयरिंग का यूज़ किया जाता है। जैसे कि अभी क्वेश्चन जो होगा कि हाई बेयरिंग करनी, हाई बेयरिंग जो है, सॉरी हाई लोड कैपेबिलिटी किसमें होती है, रोलर बेयरिंग में, ठीक है। बॉल बेयरिंग के मुकाबले इसमें ज़्यादा हाई लोड कैरिंग करने की क्षमता होती है, ठीक है। इसमें भी एक केज होता है जिसमें ये खांचे लगे, खांचे में ये राउंड राउंड ये लगे हुए होते हैं, ठीक है। इसमें भी चार पार्ट होते हैं, ओके ओके। तो रोलर बेयरिंग आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। ये जैसे साइकिल के पहिए में इसमें लगाया जाता है, ठीक है, बॉल बेयरिंग। अब नेक्स्ट होता है नीडल बेयरिंग। जैसा कि आपने डायग्राम को ही देखकर आप समझ गए होंगे, ठीक है। नीडल, नीडल बेयरिंग ऐसे क्या कहा जाता है, ऐसे कहा जाता है एक क्विल बेयरिंग भी कहा जाता है इसको। क्या कहा जाता है, Q U I double L, ठीक, इसे क्विल बेयरिंग भी कहते हैं।
ओके, और इसका रोलर का लेंथ ज़्यादा होता है, डायमीटर इसका कम होता है, डायमीटर कम होता है, ठीक है। और ये जो है यूजेस इसका कहाँ हो जाता है, यूजेस आप कहेंगे तो ये इसका यूजेस होगा आपका पिस्टन पिन में इसका यूजेस किया जाता है, ओके। और रॉकर आर्म, रॉकर आर्म जैसे कि मैंने बता दिया था आपको कल, रॉकर पिस्टन पिन किसे कहते हैं, रॉकर आर्म, है ना। तो ठीक है, तो आप जो है मेरे और भी वीडियोस हैं उसमें आप देखेंगे तो ये सभी चीज़ें में जो जो टेस्ट सीरीज़ चल रही है एक, तो उसमें आप देखेंगे तो ये पूरी प्रॉपर तरीके से मैं इसमें जो है कंटिन्यूसली समझाते हुए आ रहा हूँ, जिससे कि आपको हेल्प मिल सके, ठीक है। ओके, तो रिक्वेस्ट है कि आप उनको जाकर भी देखें। ओके, तो ये आज हमारा वीडियो है, ये यहाँ पर कंप्लीट है, ठीक है। यदि अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। Okay, thank you.